इस वीडियो के अंदर हम लोग etac company के द्वारा बनाए गए tile adhesive की quality check करने वाले हैं और जिस तरीके से आज quality check करने वाला हूं वैसा तरीका आपने पहले कभी नहीं देखा होगा। लेकिन आज मैं आपको एक देसी तरीका बताऊंगा जो आप अपने साइट पर भी कर सकते हैं और इस टेस्ट में जो भी एडहेसिव पास हो जाए आप उसको यूज कर सकते हैं, फिर चाहे वो किसी भी ब्रांड या कंपनी का हो। आप मेरे सामने ये जो tile adhesive देख रहे हैं यह etac company के सैंपल हैं। पानी डालकर अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद एक ग्लोसी स्मूथ सरफेस वाली टाइल्स लेकर इस तरीके से दो दो इंच के टुकड़े चिपका दो और दो तीन दिन बाद इस टाइल्स पर जोरदार झटकेदार vibration करना है ग्राइंडर द्वारा। अगर आपका भी एडहेसिव vibration नहीं झेल सकता तो वह एडहेसिव बेकार है अथवा उसकी गुणवत्ता घटिया है। टाइल्स लग जाने के बाद कई बार कारपेंटर, प्लम्बर, फैब्रिकेटर और प्लम्बर वाले भाई लोग ड्रिल मशीन से काम करते हैं, तब टाइल्स, मार्बल, ग्रेनाइट वगैरह ड्रिल का vibration नहीं झेल पाते और या तो वह दीवारों को छोड़ देते हैं या फिर टूट जाते हैं, जिसको रिप्लेस करना बहुत ही मुश्किल होता है। इसमें बहुत ही ज़रूरी होता है कि आपका tile adhesive ऐसा हो जो vibration को झेल सके।
यहाँ पर ये जो है ये मैंने ग्रेनाइट का टुकड़ा चिपकाया है, वाइट एडहेसिव में है, और यहाँ पर ये ब्लैक कलर की विट्रीफाइड टाइल्स है जो प्रिंट पे चिपकाई है। एक सौ ग्यारह नंबर का एडहेसिव है। यहाँ पर ये दो सौ बाईस नंबर का एडहेसिव है, यानी कि ट्रिपल टू एडहेसिव है। और यहाँ पर तीन सौ तैंतीस ट्रिपल थ्री है। और यहाँ पर सबसे मजबूत है ट्रिपल फोर यानी कि चार सौ चौवालीस। ये चारों पांचों सैंपल जो है मैं आपको यहाँ पर vibration करके दिखाने वाला हूँ कि ये स्मूथ सरफेस पे चिपकने के बावजूद भी कितना vibration झेल सकते हैं। यहाँ पर ये पूरी टाइल्स है और पूरी टाइल्स पर हम अभी vibration करेंगे और vibration करने के बाद में इसका टेस्ट करेंगे। चल चालू कर, बहुत धड़क रहा है, ब्लेड टेढ़ी पड़ी है इसकी, चालू कर। हाँ अभी टाइल्स को खड़ा करो रामपाल, टाइल्स को खड़ा कर, पीछे से vibration करके इस टुकड़ी को सबको निकालो, देखते हैं निकलती है कि नहीं निकलती है। हाँ खड़ा कर, खड़ा कर दे। और अभी यहाँ पे पीछे से vibration कर, एक जन यहाँ से पकड़ के रखो और मैं यहाँ पर देखता हूँ कि पहले कौन सी टुकड़ी निकलती है। हाँ चल vibration शुरू कर। हाँ जोर जोर में लगा, जोर जोर में। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कुछ निकल नहीं रहा है, सब परफेक्ट है, बस बस रहने दे।